Hello friends and dear students, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल pharmacy zone में। मैं हूं आशुतोष शुक्ला और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं B.Pharm 8th semester के सब्जेक्ट Pharmaceutical Regulatory Science के Unit-5 के टॉपिक Orange Book को। आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि Orange Book क्या होता है, इसमें क्या कंटेंट्स होते हैं और क्या यूज होते हैं Orange Book के। तो आइए शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक। और शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपके पास regular video lecture and free Pdf notes पहुंचते रहें। तो आइए शुरू करते हैं। तो जो ये Orange Book होती है, ये जैसा कि हम सबको <clears throat> इसके नाम से ही पता चल रहा है कि ये क्या है, it is a book. और ये एक बुक है जिसमें होती है list of drugs and pharmaceutical drug और फार्मास्यूटिकल्स की लिस्ट होती है। फार्मास्यूटिकल्स का मतलब कि जो भी फार्मा प्रिपरेशन है, फार्मा से रिलेटेड फार्मूलेशंस हैं और जो ड्रग प्रोडक्ट्स यानी कि जो एपीआईज हैं उनकी लिस्ट इसमें उपलब्ध होती है इस Orange Book में। और उन ड्रग और उन फार्मास्यूटिकल्स की लिस्ट अवेलेबल होगी Orange Book में जो कि usfda अप्रूव्ड होंगे, यानी United State of Food and Drug Administration से अप्रूव्ड ड्रग जो होंगी और जो कि दोनों जो, जो ड्रग और फार्मास्यूटिकल्स होंगे वो सेफ एंड इफेक्टिव होंगी। इनका जो यूज होगा या जो भी इसमें ट्रायल्स किए गए होंगे उन ट्रायल्स में ये आउटकम्स आएगा कि ये जो फॉर्मुलेशंस हैं, ये जो ड्रग प्रोडक्ट्स हैं, ये ड्रग प्रोडक्ट पेशेंट में या जिस भी पब्लिक पे ये यूज किया जाएगा उन पॉपुलेशंस में ये सेफ एंड इफेक्टिव है। So Orange Book is a list of drug and pharmaceutical that the usfda have approved as both safe and effective. मतलब कि Orange Book में ड्रग और फार्मास्यूटिकल्स की ऐसी लिस्ट उपलब्ध होती है जिसको usfda ने सेफ और इफेक्टिव अप्रूव किया है और ये अप्रूव किया है कि ये ड्रग सेफ एंड इफेक्टिव है। और इस Orange Book का जो नाम है, मीन्स इसका जो फॉर्मल नेम है उसे हम कहते हैं, Orange Book का जो नेम है that is approved drug products, approved drug products with therapeutic equivalence evaluation, equivalence evaluations means जो Orange Book का, Orange Book ये ऐसा कैजुअल नेम है और इसका जो फॉर्मल नेम है इस Orange Book को, जो इसको मेन नेम जो इसका है that is approved drug product with therapeutic equivalence evaluation, इस नाम से ये जानी जाती है। और Orange Book जो है आपकी ये इलेक्ट्रॉनिकली अवेलेबल है, मीन्स कि ये हमको इलेक्ट्रॉनिकली अवेलेबल यानी इसकी सॉफ्ट कॉपी आपको मिल जाएगी नेट पे। तो ये इलेक्ट्रॉनिकली अवेलेबल और फ्री डाटाबेस है, मीन्स अगर आप Orange Book को पढ़ना चाहते हैं या Orange Book को एक्सेस करना चाहते हैं तो ये फ्री मिल जाएगी। अपनी इसकी एक वेबसाइट है जिसको अभी हम डिस्कस करेंगे, तो उस वेबसाइट पे आपको ये electronically available free database book जो कि Orange Book से नाम के, Orange Book के नाम से जानी जाती है, वो उपलब्ध हो जाएगी। और Orange Book जो है ये सिंस 2005, 2005 से ये मोबाइल ऐप में भी उपलब्ध है। मोबाइल ऐप जो कि ओ बी एक्सप्रेस के नाम से ऐप है, इस ओ बी एक्सप्रेस ऐप में ये Orange Book आपको मिल जाएगी। और इस मोबाइल ऐप में ये जो Orange Book है ये 2005 यानी 2005 से अवेलेबल है। और इस Orange Book का फायदा क्या है, जो मेडिकल प्रोफेशनल्स हैं, जो कि मेडिकल प्रोफेशनल्स के मतलब जैसे कि फिजिशियंस हुए, नर्सेज हुई, जो भी मेडिकल प्रोफेशनल्स हैं, फार्मासिस्ट हुए, और जो रिसर्चर्स हैं या जो रिसर्च करने वाले हैं, उनके लिए आसानी हो जाती है किस चीज़ में, टू सर्च, उनको सर्च करने में किसी भी, अ, generic equivalent, uh, to brand name drug, कोई भी जेनरिक इक्विवेलेंट ड्रग होगी जो कि ब्रांड नेम के, उसके बाद उसको, अ, सर्च करने में, पेटेंट ड्रग को सर्च करने में, पेटेंट्स को सर्च करने में, पेटेंट एक्सक्लूसिविटी को सर्च करने में, किसी ड्रग प्रोडक्ट के बारे में अप्रूव्ड ड्रग प्रोडक्ट जो होंगे उनको सर्च करने में और उनसे रिलेटेड इंफॉर्मेशंस भी इस बुक में मिल जाएगी। तो इस Orange Book को एक्सेस करने से मेडिकल प्रोफेशनल्स को अपने प्रैक्टिस में और रिसर्चर्स को अपने रिसर्च में काफ़ी हेल्प मिल जाती है। और इसका जो डिजिटल एडिशन है यानी जो इलेक्ट्रॉनिकली अवेलेबल, जो ये इलेक्ट्रॉनिकली अवेलेबल डिजिटल एडिशन है, ये इसके फर्स्ट एडिशन से लेके इसका जो रि-, रिसेंट एडिशन है वो सारे ही आपको ये डिजिटली अवेलेबल मिलेंगे। और इसका जो Orange Book का जो फर्स्ट एडिशन आया था वो आया था 1980 में, यानी 1980 में। और इसका जो रिसेंट एडिशन आया वो है 2021 में। और from first edition to recent edition all copies of या all editions of this digital book can be downloaded और ये फ्री डाउनलोड किए जा सकते हैं from the drug patent watch website. ये जो वेबसाइट है जहाँ पे ये Orange Book आपको मिलेगी वो है drug patent watch, drug patent watch website. और 2005 से, मतलब सन 2005 से ये मोबाइल ऐप में भी उपलब्ध है और वो मोबाइल ऐप का नाम है ओ बी एक्सप्रेस। और यहाँ पे आपको सारी इस वेबसाइट पे सभी एडिशन Orange Book के उपलब्ध हो जाएंगे। सो, हमने देखा है Orange Book का इंट्रोडक्शन, ये क्या होता है, ये एक लिस्ट ऑफ जो भी usfda से अप्रूव जो ड्रग और फार्मास्यूटिकल्स हैं जो कि usfda ने जिनको अप्रूव किया है कि वो सेफ एंड इफेक्टिव है, उनकी लिस्ट मिलती है। और इस Orange Book का जो फॉर्मल नेम है that is approved drug product with therapeutic equivalence evaluation. ये इलेक्ट्रॉनिकली अवेलेबल फ्री डाटाबेस है। सिंस 2005 ये मोबाइल ऐप ओबी एक्सप्रेस में भी पाया जाता है। और इसकी जो वेबसाइट है that is drug patent watch, जहां पे इसके फर्स्ट एडिशन जो कि पहला एडिशन इसका आया 1980 में और उससे रिसेंट एडिशन जो कि 2021 में आया वो सभी उपलब्ध हैं। अब हम इसके यूज के बारे में डिस्कस कर लेते हैं कि what are the use of orange book. Orange book का यूज क्या है। तो जो Orange Book का यूज है वो हम किसी भी आसानी से इस Orange Book से हम आसानी से सर्च कर सकते हैं या फाइंड आउट कर सकते हैं किसी भी ड्रग एप्लीकेशन डेट के बारे में कि कोई ड्रग एप्लीकेशन डेट, यानी कि अगर किसी भी ड्रग के अप्रूवल के लिए एप्लीकेशन फिल किया गया है तो उसकी डेट को यहाँ से पता कर सकते हैं और अप्रूवल डेट भी पता कर सकते हैं कि उस ड्रग के लिए कब एप्लीकेशन फिल किया गया था और कब उस ड्रग को अप्रूवल मिला। और लिस्ट ऑफ रिलेटेड पेटेंट, जो भी हमारा रिसर्च है उससे रिलेटेड पेटेंट की लिस्ट भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। और उसी के साथ साथ हम यहाँ पे जो पेटेंट है, पेटेंट की एक्सपायरी डेट को भी पता किया जा सकता है। Means validity of patent can also be find from the orange book. और यहाँ से हम कोई भी जो जेनेरिक प्रोडक्ट है उस जेनेरिक इक्विवेलेंट ब्रांड नेम को भी, ब्रांड नेम ड्रग को यहाँ से हम पता कर सकते हैं। Orange Book से हम ब्रांड नेम ड्रग की लिस्ट को पता कर सकते हैं और उसी ब्रांड नेम ड्रग के जो अप्रूव्ड कंपेरेबल जेनेरिक ड्रग है उनकी भी इंफॉर्मेशन हम निकाल सकते हैं इस Orange Book से। और उसके साथ साथ यहाँ से जो फार्मास्यूटिकल कंपनियाँ हैं वो किसी भी ड्रग की मार्केटिंग से पहले उनकी इंफॉर्मेशन, ड्रग इंफॉर्मेशन यहाँ से इस Orange Book से ले सकते हैं। यहाँ से ये मिल सकता है कि कौन सी ड्रग हमारी आ, इससे पहले इस किस ब्रांड नेम से अवेलेबल है, कितना कब वो उसको अप्रूवल मिला, तो ये सारी चीज़ें आपको Orange Book से पता चल सकती है। और उसी के साथ साथ पेटेंट एक्सक्लूसिविटी भी हम पता कर सकते हैं through the Orange Book. Patent exclusivity का मतलब है कि उसका पेटेंट पीरियड, कब ये पेटेंट ग्रांट हुआ, कब तक इसकी वैलिडिटी है, क्या इसकी डेडलाइंस है फॉर किसी अप्रूव्ड ड्रग के लिए, ये सारी चीज़ें भी पता करी जा सकती हैं। मीन्स कि अगर यहाँ पे ड्रग और फार्मास्यूटिकल और पेटेंट से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन है तो किसी भी फार्मा कंपनीज के लिए ये बहुत हेल्पफुल होगा कोई नए ड्रग प्रोडक्ट को मार्केट में लाने के लिए। और उसी के साथ साथ जो रिसर्चर्स होंगे उनके लिए भी, जो इनोवेटर्स होंगे उनके लिए जो नए नए चैलेंजेस आते हैं तो वो भी इससे पता कर सकते हैं। यहाँ पे नए ड्रग प्रोडक्ट या अप्रूव्ड ड्रग प्रोडक्ट, पेटेंट से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है तो वहाँ से स्टडी करके हम उसको अपना जो इनोवेशन है उसको बेहतर ढंग से कर सकते हैं या बेहतर तरीके से उस रिसर्च को पूरा किया जा सकता है। अब इसके आ जाते हैं कंटेंट्स में। What are the contents of Orange Book? Orange Book के कंटेंट्स क्या क्या होते हैं? तो आर Orange Book जो है ये मेनली फोर पार्ट्स में डिवाइडेड होती है। Orange Book के मेन चार पार्ट्स होते हैं। सबसे पहला जो पार्ट होगा यहाँ पे अप्रूव्ड प्रिस्क्रिप्शन ड्रग प्रोडक्ट, जो प्रिस्क्रिप्शन जो प्रिस्क्राइब की जाने वाली ड्रग्स हैं, मेडिसिन्स हैं, उनकी इंफॉर्मेशंस होगी। Approved prescription drug product with therapeutic equivalence evaluation, यानी कि Orange Book के फर्स्ट पार्ट में जो होगा कि जो प्रिस्क्रिप्शन ड्रग प्रोडक्ट यानी कि जो अप्रूव मार्केटिंग अथराइजेशन अप्रूवल जिन ड्रग प्रोडक्ट को मिल चुका है उनकी लिस्ट होगी और उसके साथ साथ उनके थेरापेटिक इक्विवेलेंस इवैल्यूएशन रिपोर्ट भी इसमें आपको मिलेगी। Then second content of Orange Book is approved OTC drug product.
Approved OTC drug product की लिस्ट यहाँ पे मिलेगी और उन, उनके लिए जिनको जो कि मार्केटेड नहीं हुई है या कि उनको मार्केटिंग अप्रूवल नहीं मिला है, ऐसी OTC over the counter drug product की लिस्ट भी आपको मिल जाएगी। और उसके बाद यहाँ पे ऐसे ड्रग प्रोडक्ट के जो भी ड्रग प्रोडक्ट्स होंगे, ऐसे ड्रग प्रोडक्ट की लिस्ट होगी जिसको अप्रूवल मिला है section 505 of the F D C food drug and cosmetic act के तहत जिनको अप्रूवल मिला है। और उसी के साथ साथ सी बी ई आर से अप्रूव्ड ड्रग यानी centre for biologics evaluation and research से जो अप्रूव्ड ड्रग होंगी उनकी लिस्ट मिल जाएगी। और उसके बाद इसका जो फोर्थ एंड लास्ट पार्ट है यहाँ पे आपको मिल जाएगी cumulative list of approved drug product that had been discontinued for marketing, जिनको मार्केटिंग से डिसकंटिन्यू कर दिया गया है, मार्केटिंग से जिनका मार्केटिंग अथराइजेशन ख़त्म कर दिया गया है, उनकी लिस्ट भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो Orange Book के कंटेंट जो होता है ये चार पार्ट्स में डिवाइडेड होता है, जहाँ पे सबसे पहले जो प्रिस्क्रिप्शन से लिए अप्रूव्ड ड्रग प्रोडक्ट हैं वो उनकी लिस्ट मिलेगी उनके थेरापेटिक इक्विवेलेंस इवेल्युएशन के साथ। और वहाँ दूसरा यहाँ पे अप्रूव ओटीसी ड्रग प्रोडक्ट की भी लिस्ट मिलेगी और ऐसे ड्रग प्रोडक्ट की लिस्ट मिलेगी जो कि food and drug cosmetic act के सेक्शन 505 के तहत अप्रूव्ड हैं और centre for biologics evaluation research के द्वारा अप्रूव्ड हैं। और ऐसी ड्रग की कुमुलेटिव लिस्ट मिलेगी जिनको मार्केटिंग से डिसकंटिन्यू कर दिया गया है। सो गाइज ये था Orange Book के बारे में। आज हमने इसके इंट्रोडक्शन, इसके यूज और इसके कंटेंट के बारे में जाना। I hope कि आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर सकते हैं और टॉपिक के Pdf नोट को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you very much.